अगर आप घर बैठे ये सोच रहे हैं कि टी प्लस ज़ीरो आखिर क्या है, तो वो सिंपली उसका टी का अर्थ जो है वो है ट्रांजैक्शन डे, और टी प्लस ज़ीरो का मतलब ये हुआ कि आपकी जो ट्रेड्स हैं वो उसी दिन सेटल हो जाएंगी। अभी जो फॉलो हो रहा है वो T plus one format follow हो रहा है। इसका मतलब अगर आप इक्विटीज़ या इक्विटी रिलेटेड स्कीम्स में इन्वेस्ट करते हैं तो आपकी जो ट्रेड सेटलमेंट्स हो रहे हैं वो अगले दिन हो रहे हैं। अब मार्च 28 से आपको ऑप्शनल टी प्लस ज़ीरो का ये ऑप्शन मिल जाएगा कि आप उसी दिन आपके ट्रेड सेटल हो सकते हैं। तो ये जो है एक्सपर्ट्स माना, मान रहे हैं कि इसका जो है स्टॉक मार्केट पर काफ़ी असर आएगा और इससे क्या होगा कि स्टॉक मार्केट्स जो है एफिशिएंट हो जाएंगी, काफ़ी सक्षम हो जाएंगी।